नमस्ते बच्चों, मैं हूँ जयबाला राव और मैं सीनियर के जी बी की कक्ष अध्यापिका यानी क्लास टीचर हूँ। आज हम मिलने वाले हैं स्वर ऊ से और स्वर ऊ के सारे दोस्तों से। तो आप तैयार हो स्वर ऊ से मिलने? चलिए हम मिलते हैं स्वर ऊ के दोस्तों से। ऊ से उल्लू, उल्लू यानी आउल। ये उल्लू जो है ना, ये बहुत यूनिक, बहुत डिफरेंट बर्ड है। क्यों? ये ना दिन में सोता है और रात में जगता है। ये ना बहुत इंटेलिजेंट, बहुत बुद्धिमान भी है। तो ऊ से उल्लू। ऊ से उस्तरा। ये उस्तरा जो है ये एक ऐसा ब्लेड है जो नाई यूज करते हैं। नाई यानी बार्बर्स, बार्बर्स उस्तरा यूज करते हैं। ऊ से उस्तरा। ऊ से उपहार। उपहार यानी गिफ्ट्स। हम सबको पसंद है ना गिफ्ट्स। ऊ से उपहार। ऊ से उछलना। आपको बहुत पसंद है उछल कूद करना, है ना? उछलना यानी जंपिंग। ऊ से उछलना। ऊ से उपवन। उपवन यानी कि गार्डन। हाँ, जब जब ये कोरोना वायरस चला जाएगा तब हम सब जाएंगे ना गार्डन में खेलने। हम उससे पहले भी रोज गार्डन में खेलते थे, हैं? तो ऊ से उपवन। ऊ से उंगली। उंगली यानी फिंगर। हम फिंगर को हिंदी में उंगली कहते हैं और उंगली है स्वर ऊ का मित्र। ऊ से उंगली। ऊ से उतरना। उतरना यानी कि गेटिंग डाउन। हम जब सीढ़ियों से जाते हैं नीचे तब हम सीढ़ियां उतरते हैं। उतरना। ऊ से उतरना। ऊ से उल्टा। इस बंदर को देखिए, क्या ये सीधा खड़ा है? Is he standing straight? No, ये उल्टा खड़ा है, अपने सर के बल खड़ा है। हम सर के बल खड़े होते हैं? नहीं। ऊ से उल्टा। उल्टा यानी रिवर्स या ऑपोजिट। ऊ से उल्टा।
ऊ से उबालना। उबालना यानी कि बॉइलिंग। मम्मी जब खाना पकाती है घर पे, तब वो दाल बनाती है ना, वो दाल को मम्मी क्या करती है, वो गैस ऑन करके धीमी आँच पे उसे उबालती है और जब मम्मी दाल उबालती है तब दाल यमी यमी बनता है। हम और क्या चीजें उबालते हैं? हम उबालते हैं पानी, हम उबालते हैं चाय, तो हम ये सारी चीजें उबालते हैं। तो ऊ से उबालना। ऊ से उड़ना। उड़ना यानी कि फ्लाई। जैसे कि ये बर्ड फ्लाई कर रहा है, है ना, ये पक्षी जो है ये फ्लाई कर रहा है। ऊ से उड़ना। तो बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको स्वर ऊ के सारे दोस्तों से मिलने में बड़ा मजा आया होगा और मुझे भी आपको ये सिखाने में बड़ा मजा आया। हम, मैं हूँ जयबाला राव और मैं Rejoice International School की तरफ से आप सबसे विदा लेती हूँ। मिलते हैं अगली बार।